अस्सलाम आज हम बनाने जा रहे हैं chicken pockets. आमतौर पर इसको चिकन पफ्स भी कहते हैं और ये बनाना बिल्कुल सिंपल सी है, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। तो चलिए बनाते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई में दो चम्मच तेल लिया है। उसके अलावा मैं यहाँ पे इसको तेल को अच्छे से गर्म कर लूँगा। फिर मैंने यहाँ पे इसमें लहसुन डाली है एक चम्मच। लहसुन को मैं हल्का सा गोल्डन होने तक इसको पका लूँगा, ज़्यादा नहीं कीजिएगा, बिल्कुल हल्का सा। उसके बाद यहाँ पे मैंने यहाँ पे डाला है प्याज बारीक कटी हुई ऑमलेट साइज़, उसको भी हम यहाँ पे नरम होने तक पकाएंगे। एक होता है जैसे हम यहाँ पे इसको गोल्डन करते हैं या फिर ब्राउन करते हैं, वैसे नहीं, बस इसको हल्का सा नरम करेंगे हम। और जब प्याज अच्छी तरह से नरम हो जाए तो हम यहाँ पे इसमें आधा पाव chicken का कीमा डालेंगे। क्वांटिटी मेरी कम थी यहाँ पे तो मैंने इसमें आधा पाव ही डाला है। अगर आप इसमें बढ़ाएंगे तो फिर वो आपकी मर्ज़ी है, तो उस हिसाब से आप उसमें जो प्याज हमने डाली है या फिर लहसुन हमने डाली है वो आप क्वांटिटी मैच कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे मैंने chicken को पकाया है वाइट होने तक। chicken वाइट हो जाए उसके बाद हम इसमें बाकी चीज़ें डालेंगे। बाकी चीज़ों से मुराद मेरे यहाँ पे तीन सब्जियाँ हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे इसमें डाला है गाजर बारीक कटी हुई आधा कप। उसके अलावा यहाँ पे मैंने शिमला मिर्च डाला है आधा कप और यहाँ पे मैंने बंद गोभी डाली है एक कप। उसके अलावा यहाँ पे मैं इनको अच्छी तरह से पका लूँगा और फिर हम यहाँ पे हम इसमें डालेंगे मसाले। तो मसालों में सबसे पहले मैंने यहाँ पे इसमें डाला है कुटी हुई लाल मिर्च एक चाय का चम्मच, उसके अलावा ज़ीरा कुटा हुआ एक चाय का चम्मच, काली मिर्च एक चाय का चम्मच। उसके अलावा यहाँ पे मैंने डाला है पिसा हुआ धनिया एक चाय का चम्मच। उसके बाद हम यहाँ पे इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका सारा पानी जो है वो एवोपरेट होने देंगे। फिर हम यहाँ पे इसमें डालेंगे नमक एक चाय का चम्मच और इसको अच्छी तरह से मिक्स करते रहेंगे। उसके बाद हम दूध डालेंगे आधा कप। दूध से एक्चुअली इसका जो सारा मसाला जो होता है ये सारा क्रीमी हो जाएगा और आपने मायोनीज़ बिल्कुल नहीं डाली होगी, पर आपको ऐसा लगेगा कि इसमें मायोनीज़ डली हुई है। उसका फ्लेवर नहीं आएगा, पर मतलब उसका जो टेक्सचर है वो आपको फील होगा आप जब इसको खाएंगे। उसके अलावा मैंने इसमें डाला है चिली सॉस एक चाय का चम्मच। फिर मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगा। इसका जो सारा पानी है वो अच्छे से एवोपरेट होने दूंगा। ज़्यादा नहीं पकाऊंगा क्योंकि chicken हमने पहले से पका लिया था और सब्जियां भी इतनी नहीं पकाऊंगा क्योंकि हम जब इसको फ्राई करेंगे chicken pockets को तब भी ये पकेंगी, इसलिए उस लिहाज से हमने इसको पकाना है। पानी सूख जाए तो हम इसको यहाँ पे उतार लेंगे। उतारने के बाद हम इसको पंद्रह से दस मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि ये ठंडी हो जाए। उसके बाद हम यहाँ पे मांडा पट्टी लेंगे। उसके ऊपर मैंने जो बैटर लगाया वाइट कलर का, ये मैंने डाला है मैदा और पानी को मिक्स करके। उसके अलावा एक और मांडा पट्टी कुछ इस तरह से लगा लूँगा। फिर बीच में मैं जो मसाला हमने तैयार किया है वो हम बीच में रख लेंगे। फिर उसमें मैदा और पानी का मिक्सचर लगा के इसको हम फोल्ड करते जाएंगे। यहाँ पे हमने सारे chicken pockets तैयार करके रख लिए हैं। अभी इनको बारी आती है फ्राई करने की। अच्छा, फ्राई करते हैं उससे पहले ये बात बता दूं मैं आपको कि इसको आप तीस दिन तक आराम से फ्रीज़ करके रख सकते हैं, इसमें कोई ख़राबी नहीं आएगी।
अभी कुछ महीनों में अगर रमज़ान आ रहा है तो आप इसको एक महीना पहले से बना के रख लें और इसको फ्रीज़र में रख लें आराम से, कोई मसला नहीं, एक महीना पूरा चल जाएगा। उसके अलावा जब ये ठंडे होंगे तो आपने इसको हल्की आंच पे पकाना है, बाकी जब नरम होंगे तो आप इसको नॉर्मल फ्लेम पे पकाएं। फिर मैंने यहाँ पे इनमें, अ, इनको घी में पकाऊंगा, तेल बिल्कुल यूज़ नहीं करूँगा। तेल से अच्छी स्मेल भी नहीं आती और उनका टेस्ट थोड़ा सा बिगड़ जाता है। घी यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा जब तक। और इसके अलावा यहाँ पे आपकी भी मर्ज़ी है कि आप इनको कब तक पकाते हैं, जैसे कि किसी को ज़्यादा क्रंची पसंद होता है, किसी को मीडियम। तो यहाँ पे मैं पकाने के बाद आपको मिलता हूँ। तो यहाँ पे मुझे इनका टेक्सचर इतना ही चाहिए और ये बिल्कुल तैयार है और अभी हम इनको उतार लेंगे। यहाँ पे हमारे chicken pockets बिल्कुल रेडी हैं। ज़्यादा लंबी नहीं होती हमारी वीडियोस। अगर आपको वीडियोस पसंद आती हैं तो लाइक और सब्सक्राइब लाजमी से कर दीजिएगा। तब तक के लिए मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।